सिल्मान खान का फूटा तहल का पर गुसा लगाई मनारा चोपड़ा को भी फटकार वल सिल्मान खान का कॉंट्रोवर्शियल रियालिटी शो बिग बो सीजन 17 के आज के एपिसोड में हमें देखने को मिला शनिवार के वार में सनी लियुनी अभिशेक सिंग के साथ अपने गाने थर्ट पार्टी को प्रमूट करने के लिए पहुँच थी है जा पर सनी लियुनी और अभिशेक घरवालों से एक टास्क भी कराते हुए नज़र आते हैं जिस में जिस भी कंटस्टंट से अपने रिष्टे को खत्म करना है उसके गुलाल लगा कर वॉल्ड की आखास करते हुए कंटस्टंट नजराए सभी कंटेस्टेंट एक एक करके अपने दुश्मन कंटेस्टेंट का नाम ले रहे होते जहाँ पर अंकिता लोखंडे मन्नारा चोपड़ा को बलाती हुए नजर आती और कहती है कि आज मन्नारा ने जिस टोन में उनसे बात भी और जो भी लडाई होई है उसे साब से अंकिता को ये तो clear हो चुका है कि अब उनका point कभी भी इस घर में मनारा के साथ दोबारा नहीं बन सकता मनारा इस बात पर ये कहती है कि finally अब तो अंकिता को ये चीज़ समझ में आ चुकी है कि उनका और मनारा का point इस घर में कभी भी नहीं बन सकता है वेल मन्नारा भी यहां अंकिता लोखंडे का ही नाम लेती हैं और उन्हें गुलाल लगा कर अपना रिष्टा उनके साथ खत्म करती हुई दिखाई देती है मन्नारा यहां पर भी अंकिता पर अलजाम लगाती हुई नजराई की घर में जब उनका सबसे लोवेस पॉइंट चल रहा था तब अंकिता ने गैंग अप करके उनके उपर हमला किया था साथ ही साथ अंकिता का तोन बहुत ही ज्यादा बुरा है यह बाते मन्नारा कहती हुई नजराई जिसके बात सलमान खान मन्नारा को फटकार लगाते हुई नजराते हुई और कहते हैं कि अंकिता लोखंडे उनसे इंडस्ट्री में सीनियर है तो उन्हें इस बात का ध्यान चाहिए और मनारा की भी टोन कुछ ज्यादा अच्छी नहीं होती वहले आपर सलमान मनारा को याद दिलाते हैं कि जब उनका जगड़ा रिंकू और चिगना के साथ हुआ था तब भी उनका टोन बहुत ही ज्यादा सर्कैस्टिक था और अगर उन्हें ऐसा लगता है तो इन सा में लड़कियों की इज़त नहीं करते हैं तहलका का टोन बहुत ही ज्यादा बिकार होता है और वो कहते हुए नजर आते हैं कि यह सलमान खान का शो है यहाँ पर लड़कियों के इज़त होनी चाहिए वल तहलका अभिशेक के पूरे फेस पर गुलाल लगा देते हैं जिस पर सलमान खान का गुस्सा तहलका पर फूटता हुए नजर आता है तहलका को सलमान खान फटकार भी लगाते हुए नजर आते हैं और सभी घरवालों से पूछते हैं कि क्या अभिशेक अभी भी किसी लड़की के साथ घर में बत्तमीजी करता है जिस पर सभी घरवालों का ये कहना होता है कि अब शेक अब अपने अंगर ईशू पर बहुत ही ज्यादा कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं और वो किसी भी कंटेस्टेंज के साथ कोई भी बत्तेमीजी नहीं करते वल सलमान इन बातों को लेकर तैलका को डायट लगाते हैं और कहते हैं कि तैलका यही कॉमेंट्स में ज़रूर बताए ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें